इगनेशाय नमो नमह मित्रो अनोखा संगम चैनल में आपका हार्दिक स्वाकत है आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विशे में आज के पंचांग में तिथी वार नक्षत्र योग और करण की विस्तरित जानकरी के साथ साथ आज का शुब समय अभिजीत महुरत रात का चोगडिया और आने वाले दिनों के वरत और तिवारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है आए जानते हैं आज का शुब पंचांग पंचांग से पहले आज का सुविचार जब तक आप गुस्से में हो तब तक कोई फैंसला ना ले और जब आप बहुत खुश हो तब भी कोई वाइदा ना करें दरनसल इस बात को लेकर ना केवल विज्ञान बलकि पुरानी पीडियों के वेद भी मानते थी आज की तारीक 17 अक्तूबर 2022 आज का वार सो मवार आज कार्तिक माहा का सात्वा दिवस है कार्तिक माहा के कृष्ण पक्ष की सब्तमी 9 बज कर 29 मिनट सुबह तक रहेगी इसके बाद 80 मी तिथी प्रारंब हो जाएगी आज के सुर्योद्य का समय है 6 बज कर 23 मिनट सुबह सुर्यास्त का समय 5 बज कर 15 मिनट शाम को रहेगा आज चंद्रोद्य का समय है 11 बज कर 24 मिनट रातरी को और चंद्रास्त का समय 1 बज कर 10 मिनट दोपहर को होने वाला है आज चंदरमा मिथुन राशी में 10 बच कर 28 मिनट शाम तक रहेंगे इसके बाद करक राशी में चंदरमा आ जाएंगी आज सूर्य कन्य राशी में 7 बच कर 37 मिनट तक रहेंगे इसके बाद सूर्य तुला राशी में आ जाएंगी आज चंदर्मा पुनेरवासु नक्षतर में पांच बच कर तेरा मिनट अगले दिन सुभैत करेंगे इसके बाद चंदर्मा पुष्य नक्षतर में परवेश करेंगे आज का पहला करण बाव नो बच कर उनतिस मिनट सुभेत करेगा आज का दूसरा करण बालव दस बच कर चुवालिस मिनट रातरी तक रहने वला है आने वाले वरत और त्योहारों की सुची में आज 17 तारिक को कालास्टमी, अहोई अस्टमी, रादाकुंड सनान और तुला सकरांती है 21 तारिक को रमाय कादिशी का वरत होगा आज का योग शिव चार बच कर दो मिनट शाम तक रहने वला है इसके बाद सिध योग प्रारम होज़ेगा आईए जानते हैं शिव योग के बारे में शिव का अर्थ है शुब अथवा कल्यान यह योग बहुत ही शुबदायक है इस योग में केगे कारे और सभी मंत्र शुब फल परदान करने वाले होते हैं इस योग में यदि प्रभू का नाम लिया जाए सिमरिन किया जाए तो भी अवश्य ही सफलता मिलती है यदि आप शिव योग में पैदा हुए हैं तो आप एक दयालू और सच्चे विक्ति हैं आप लोगों का कल्यान चाहते हैं आप मानवता की सेवा करना और जरूरत मंदों की सहायता करना पसंद करते हैं आपका अध्यात्मिक्ता की और जुकाव है और परंपराव और अनुस्थानों में दड़ विश्वाश रखने वाले विक्ति हैं आए जानते हैं आज की देशाशुल के बारे में जिन विक्तियों की चंडर राशी, मेश, सिंग और धनु है ऐसे विक्तियों को पूरव दिशा में यात्रा नहीं करने चाहिए और नहीं अगनी कोण में यात्रा करनी चाहिए यदि आवशक हो यात्रा करना तब आइना देख करके अथवा पुश्प खा करके प्रस्थान कर सकते हैं इसका एक अन्या उपाई यह है कि अपने पास चंदन रख करके भी इस दिशा में यात्रा की जा सकती है आज का इस समय आज का रहकाल साथ बच कर उन्चास मिनाट सुबह से नो बच कर पंदरा मिनट सुबह तक रहेगा यमगंकाल का समय 10 बच कर 40 मिनट सुबह से 12 बच कर 6 मिनट दोपहर तक रहने वला है राहुकाल और यमगंकाल दोनों ही ऐशुब समय है इसलिए इन समय के दोरान किसी भी प्रकार का शुब और मागली कारे शुरू नहीं करना चाहिए अन्य था कुछ न कुछ विघन आ सकता है आये जानते हैं धन प्राप्ति के लिए दिपावली पर किये जने वला एक अन्य उपाई दिपावली की शाम को अशोक व्रक्ष की जड़ अशोक व्रक्ष से ही मांग कर लाएं इनसे प्रार्थना करें कि हे व्रक्ष हमें आपकी अत्यंत अवशकता है कथा अपने पास उस जड़ को रखें इससे धन में स्थिर्ता आएगी आज के कुछ अन्य शुब योगों में से अमरितकार्यम योग 2 बचकर 31 मिनाट अगले दिन सुबह से चार बचकर 19 मिनाट अगले दिन सुबह तक रहेगा आज सरवारत सिद्यों का समय रहेगा पांच बचकर 13 मिनाट अगले दिन सुबह से चा बचकर 23 मिनाट अगले दिन सुबह और गोधुली का समय आज है पांच बचकर 41 मिनाट शाम से च्छा बच कर पांच मिनट शाम तक आईए बढ़ते हैं दिन के चोगड़िये की तरफ आज दिन के चोगड़िये में अम्रत समय रहेगा च्छा बच कर तेईस मिनट सुबह से साथ बच कर उनचास मिनट सुबह तक शुब समय 9 बच कर 15 मिनट सुबे से 10 बच कर 40 मिनट तक रहने वला है चर समय अर्थात समाने समय 1 बच कर 33 मिनट दो पहर से 2 बच कर 58 मिनट तक रहेगा लाब समय 2 बच कर 58 मिनट दो पहर से 4 बच कर 24 मिनट तक रहने वला है अमरत समय 4 बच कर 24 मिनाट शाम से 5 बच कर 50 मिनाट शाम तक अमरत समय रहेगा आज रातरी के चोगड़िये में 4 समय 5 बच कर 50 मिनाट शाम से 7 बच कर 26 मिनाट शाम तक रहेगा लाव समय 10 बच कर 34 मिनाट रातरी से 12 बच कर 7 मिनाट मध्य रातरी तक होने वला है शुब समय एक बच कर एक तालीस मिनट अगले दिन सुबह से तीन बच कर पंदरा मिनट तक रहेगा अमरत समय तीन बच कर पंदरा मिनट अगले दिन सुबह से चार बच कर उनचास मिनट तक होगा चैर समय अर्था समाने समय 4.49 मिनट अगले दिन सुबह से चैर बच कर 22 मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा ये था आज का शुब पंचंग आज बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए अपडेट नए वीडियो के साथ तब तक देखते रहें अनुखा संगम का चैनल और इसे जादा से जादा सब्सक्राइब करें शेर करें, लाइक करें, कमेंट करें वीडियो में अंति तक बनी रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद